आपको लगता है सर इसमें हम इंडियंस बेसिकली या इंडियन कॉन्टिनेंट के जो लोग हैं वो कार्ब्स ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, प्रोटीन कम खा खा पाते हैं आदतन बोलिए, या पैसे के लिहाज से थोड़ा सस्ता पड़ता है कार्ब्स खाना पेट भरने के लिए।
हम्म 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 हम्म।
तो आपको लगता है कि कार्ब्स ज़्यादा खाने की वजह से शुगर का चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं डायबिटिक होने के?
कोई भी ऐसी चीज़ है जिसमें फाइबर नहीं है वो नुकसान होगा ही होगा।
अच्छा।
अब जितनी भी चीज़, अब जैसे बहुत सारे शुगर के पेशेंट हैं, मीठा ही छोड़ देते हैं, पता चला मीठा बंद।
जी।
अरे भाई कौन कहता है गुड़ तो खा लो थोड़ा, बॉडी में एनर्जी भी तो चाहिए।
जी।
और साथ में गन्ने का रस पियो कभी कभी, कभी कभी पियो, मैं ये नहीं कहता डेली पियो, लेकिन कभी कभी पियो।
जी जी जी।
और कभी कभी मैंगो आते हैं वो खाओ, कभी एप्पल खाओ। फ्रूट तो कोई ऐसा है ही नहीं जो शुगर के पेशेंट को मना किया गया हो।
अच्छा।
आयुर्वेद ग्रंथों में लिखा गया है कि अपनी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग, मान लो आपका वजन 90 किलो है तो आप 900 ग्राम फ्रूट खा सकते हो।
जी। अच्छा, मतलब
मतलब ये उस समय लिखा गया था जब लोग हजम कर लेते थे।
राइट राइट राइट
अब थोड़ा सा ये नहीं देखना कि 900 ग्राम बोल दिया 900 ही खाना है, जितना आप खा सकते हो, जैसे एक एप्पल ले लो या एक बनाना ले लो, ऐसे एक एक फ्रूट करके डेली चेंज करते जाओ तो उससे शुगर लेवल को कंट्रोल करने में मदद मिलती है, एनर्जी भी मिलती
राइट राइट राइट. जी जी। बढ़िया एनर्जी भी मिलती है साथ। यही सब सीखने के लिए, सुनने के लिए मैं आया हूँ जी।
है। जी नहीं, मुझे तो इस बात की खुशी है कि आप शो में आए हो और आपको हम बड़ी देर से तलाश रहे थे, और लेकिन ये है कि आपसे आज ये चीज़ मैंने जाननी है कि आपकी बॉडी में जो एनर्जी है, जो आपका एनर्जी लेवल है, अभी भी आप कह रहे थे रात के 11 बज रहे हैं कि पूरी रात शूट करेंगे, तो ये ये जो हाँ <laughs> ये जो एनर्जी है ये कहाँ से लेके आते, इसके अंदर थोड़ा सा आप बताइए ताकि हर हर पर्सन जो आपको लाइक करता है वो उसको जानना चाहे।
जी। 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 जी जी जी। जी जी। <laughs> ये टेक्नीशियन लोग भगा देंगे मेरे को। जी। सर एनर्जी तो ऐसा है कि जितनी एनर्जी लो अगर उसको एक्सरसाइज में तब्दील करके ताकत में कन्वर्ट कर लें तो सबसे मूल मंत्र तो देखिए सर, वेट वेट ट्रेनिंग है।
हम्म हाँ, वेट ट्रेनिंग।
मूल मंत्र वेट ट्रेनिंग है। जब तक आप वेट ट्रेनिंग नहीं करेंगे तब तक आपकी मसल्स डेवलप नहीं होंगी, मसल डेवलप नहीं होंगी तो हड्डियों को नहीं पकड़ेंगी, वो ढीली हो जाएंगी, फिर वो गल जाएंगी, फिर ताकत खत्म हो जाएगी।
हम्म।
एक बार वो ताकत खत्म हुई फिर दोबारा नहीं आती है, अनलेस अनलेस आपके जैसा कोई विद्वान मिल जाए और वो उसको कोई खुराक दे दे और वो खुराक ठीक से इस्तेमाल करके फिर वेट ट्रेनिंग चालू कर दे।
हम्म। हाँ। हमने ऐसे जो लोग हैं उनके लिए बनाया है एक एक्स प्लस गोल्ड कैप्सूल।
अच्छा जी।
मतलब वो कैप्सूल हम कहते हैं जिसकी उम्र 40 से ऊपर हो गई और हमेशा थका थका रहता है इंसान, टूटा रहता है, तो उसके लिए बनाया एक्स प्लस गोल्ड कैप्सूल।
हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल सही बात है। अच्छा।
साहब एक कैप्सूल डेली खाना है, सुबह ग्यारह के बजे, दस बजे, जब भी आपको ठीक लगता है, मैं तो कहता होता हूँ कि नाश्ता किया, उसके बाद तुरंत वो कैप्सूल खाओ और दूध पियो, ऑफिस निकल जाओ।
जी जी। अच्छा।
पूरा दिन बॉडी एक्टिव रहती है, एनर्जी रहती है, मसल स्ट्रांग रहते हैं और आपकी जो ऊर्जा है, जो हर कोई चाहता है कि मेरा शरीर हर वक्त चुस्त रहे और चेहरे में चमक रहे, तो वो आप यकीन मानिए कि जो इंसान छः महीने एक साल तक उसको लेता रहता है, और बस इसमें एक एक ही फंडा है कि संडे को छोड़ना है, हफ्ते में एक दिन छोड़ दो ताकि हम एडिक्ट ना हो इसके।
राइट राइट जी। अच्छा।
लेकिन ये आपकी अंदरूनी शक्ति, दिमागी शक्ति, मर्दाना शक्ति, हर तरह की बॉडी के अंदर जो है वो एक्टिव कर देता है सेल्स को, और इंसान के अंदर चेतना बनी रहती है ज़िंदगी को अच्छे से जीने की।
इसके कंटेंट क्या होंगे मोटे मोटे वाले, जैसे टेस्टोस्टेरोन बढ़ाता है या
इसमें हाँ, जैसे जैसे ना टेस्टोस्टेरोन क्या बढ़ाता है, वो बढ़ाता है शिलाजीत। शिलाजीत से टेस्टोस्टेरोन अप होता है क्योंकि उसके अंदर फुल्विक एसिड सबसे ज़्यादा होती है।
जी जी।
और उसके बाद सफ़ेद मुसली, वो बीरिया को थिक कर देती है, अपने बीरज को थोड़ा डार्क कर देती है, थिक कर देती है, जिसको कहते हैं कि उसको थोड़ा गाढ़ा बना देती है।
जी। जी। जी।
तो उसके अंदर फिर स्पर्म काउंट स्ट्रांग होता है।
जी जी।
तो साहब जी उससे क्या होता है कि इंसान का ब्लड और बीरज की क्वालिटी डिसेंट हो जाती है, और हर उम्र में और जिसके शरीर में बीरज स्ट्रांग है वही तो भीष्म पितामह है।
जी।
लेकिन ये है कि ये ऐसा प्रोडक्ट बन गया है, पंजाब में किसी भी मेडिकल स्टोर पे जाकर के मांगो कि कोई एनर्जी बूस्टर दे दो यार, वो कहेंगे ये ये थोड़ा सा महंगा है लेकिन बहुत इफ़ेक्टिव है, क्योंकि उसमें अगर हमने गोल्ड भस्म लिखा है ना तो कहीं भी टेस्ट हो जाए वो निकलेगा।
इफेक्टिव है। अच्छा।
मतलब जो डाला है वो सफ़ेद मुसली, सालब पंजा, जायफल, जवित्री, कौच बीज और उसमें अश्वगंध, शतावर, शिलाजीत, सारी चीज़ें डाल के साथ में गोल्ड भस्म की प्रेपरेशन दे रहे हैं।
ये पूरा Ayurvedic formula pure Ayurvedic.
pure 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 जो इंग्रेडिएंट लिखे होते हैं ना जी, इंग्रेडिएंट उसके ऊपर, और हम लोगों को एजुकेट करते हैं।
हाँ जी।
जैसे आप बैठे हो मेरे सामने, मैं कहता हूँ एक्स प्लस को मत पढ़ो, ये तो नाम है इसका, इसमें क्या डाला हुआ है, कंपोजिशन देखो, और कंपोजिशन में अश्वगंध लिखा है, उसको गूगल पे डालो, अश्वगंध के फ़ायदा पते लगे, मुसली सफ़ेद लिखा है पता चलेगा, साल मिश्री साल पंजा।
जी। नाम है, करेक्ट। जी। हाँ जी। जी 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 बिल्कुल।
वो जब जब लोग पढ़ रहे हैं ना जी तो एजुकेट हो रहे हैं। अब जो खाली पेट कैप्सूल खाते हैं ना जी, छन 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 करने वाला, जिनको जलन पेट में गैस एसिडिटी के लिए सुबह सुबह लोग एक कैप्सूल खाते हैं।
एसिडिटी।
और ऐसे लोगों को हमने बोला कि भाई सुबह सुबह एक खीरा काट के अच्छे से तसल्ली से खा लो, दस दिन खा लो, ग्यारहवें दिन आपको कैप्सूल नहीं खाना पड़ेगा।
अच्छा। रियली?
हाँ हाँ, खीरे में।
खीरे में इतनी ताकत है?
अब इतने लोग मुझे, हाँ हाँ, ककड़ी, खीरा ककड़ी सेम, उसको खा लो तो उसको खा, अच्छा उसको लगाना कुछ नहीं, ना नमक ना मिर्च कुछ नहीं, छीलना और खाना है जो जैसे भगवान ने दिया।
मतलब खाली पेट सवेरे उठ के ककड़ी खा लो, जो ककड़ी भी बोलते हैं, खीरा ककड़ी एक ही चीज है। अच्छा।
अगर नमक लगाना होता वो ना नमकीन बना देता उसको, नींबू को भी तो उसने कटा, कुछ नहीं लगाना, ऐसे ही खाना, चबा चबा के खाना, पानी बना दो खा लो।
राइट राइट राइट। तो काला नमक वगैरह कुछ भी नहीं है? हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
दस बारह दिन के अंदर अंदर पेशेंट बोलता है कि सर वो कैप्सूल छूट गया, एसिडिटी खत्म हो गई और फ्रेश रहने लग गए, पेट भी साफ हो रहा है।
क्योंकि खीरे के अंदर सारी वो चीज़ें हैं। अब पहले हम उसको रगड़ते थे ना, उसका जहर निकालते थे, हाँ दूध, अब तो नहीं निकालते, हाँ अब ऐसे खा जाते हैं, तभी लोगों को प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि उनके पास टाइम नहीं है।
वो जो दूध दूध हाँ निकला था। हाँ अब नहीं निकालते। हाँ ऐसे खाया था। हाँ।
खाओ खाओ, अब
नहीं है नहीं है। सर अब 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 दूध भी नहीं निकलता मेरे ख्याल से खीरे में।
निकलता है अगर निकालो तो सब निकलता है।
निकलता?
भगवान ने अपनी चीज़ नहीं बदली, उसकी तरफ से अगर नीम को निबोली निबोली लगती है तो निमोली, अगर हाँ अगर मैंगो के पेड़ को कभी उसने सेब नहीं लगाया, वो मैंगो ही लगाता है, उसने अपनी तरफ से पूरा रखा हुआ है।
निम्बोरी हाँ करेक्ट करेक्ट। बराबर है वही आता है। सर ये खीरा एसिड रिफ्लेक्स को भी यूजफुल होता है एसिड रिफ्लेक्स में? क्योंकि बहुत एसिड रिफ्लेक्स एक ऐसी चीज़ है जो कभी ठीक ही नहीं होती।
बिल्कुल बिल्कुल, जो जो बाहर निकल, हाँ हाँ उसमें बहुत फ़ायदा करता है। और उसमें एक चीज़ और बड़ी, देखो कितना बड़ा सवाल निकल के आया आपका, मैं आपको बताऊं उसके अंदर आ, कितने कॉन्फिडेंस के साथ मैं बैठ के बात कर रहा हूँ।
हाँ जी।
इसका मतलब मैं आपको वो चीज़ बताने जा रहा हूँ जो बिना दवाई के आप एक महीना करोगे, बोलोगे कि thank you, thank you Goyal साहब, ये आपको बोलना ही पड़ेगा।
ओहो ओहो।
क्यों? क्योंकि छोटी सी चीज़ है। क्या है कि मूली, मूली को लेना है, छिलका उतारना है, उसको काट काट के छोटे पीस, नमक लगा के एक जाली वाले बर्तन में रख दो ताकि उसका पानी नीचे टपक जाए, रात भर पड़ा रहने दो।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। टपक जाए।
पानी टपकाने का मतलब क्या है कि जो मूली खाने से गंदी गैस बनती है, लोगों को डकार आते हैं, वो पानी में टपक गया, वो एक औषध बन गई, प्योर औषध, मूली औषध बन गई।
मूली औषध बन गई।
सवेरे उसको पानी में ऐसे धो लो, अच्छे से धो के फिर उसमें कुछ नहीं लगाना।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
जो नमक लगाना है रात को, वो सिंधा नमक लगाना है, जिसको रॉक साल्ट बोलते हैं, वो पिंक वाला, पिंक वाला, पिंक साल्ट, हाँ, जो जिसको पाकिस्तानी लाहौरी नमक भी बोलते हैं, तो वो बनता भी लाहौर में ही है जी, और कहीं नहीं बनता।
हाँ जी। हाँ जी। वही काला नमक उसी को बोलते हैं। पिंक सॉल्ट। हाँ जी। अच्छा। ओहो।
तो वो नमक जो लगता है तो मूली का सारा पानी निकला, नमक के सारे जो मिनरल्स हैं वो उसमें आ गए।
हाँ जी।
तो उसको जब आप खाली पेट धो करके खाओगे सर, उसको तीन चार दिन खा लो, जिंदगी में एसिड रिफ्लेक्ट होना बंद
ओह! सर ये तो आप एक, एक ऐसी चीज़ बोल रहे हैं जो आज के मॉडर्न साइंस के पास भी इलाज नहीं है इसका।
नहीं है।
वो वॉल लगा देते हैं ये कर देते हैं वो कर देते हैं पर वो वॉल भी फेल हो जाता है।
हाँ, एक बार करके देखो, एक बार मैं कहता हूँ जितने लोग भी सुन रहे हैं एक बार इसको करके देखो, अगर फ़ायदा ना हुआ तो कमेंट में बोल देना, आगे कोई ऐसी बात नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये लाखों लोगों के ऊपर आजमाई हुई बात है जो मैं इतने इतनी शिद्दत से कह रहा हूँ।
नहीं नहीं सर मैं जानता हूँ कुछ लोगों को। बिल्कुल बिल्कुल। यस सर।
इसमें मैंने किसी से कोई पैसा नहीं मांगा, कोई रुपया नहीं मांगा, आपके घर की चीज़ें घर पे बनाओ और खाओ।
जी जी। क्या बात है सर।
ये ऐसी मतलब ये एक मतलब हमारी फ्री की सेवा करते हैं।
रामबाण इलाज है।
ये ये बजरंग बाण है जी, बजरंग बली जी का, उससे भी <laughs> जिसके ऊपर राम का हाथ है ये उसका बाण है।
ओ अच्छा क्या बात। बल उसका बाण है। वाह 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 बहुत बढ़िया।
तो मतलब ये काम की चीज़ है।
फैंटास्टिक।
और बाकी तो मैं समझता हूँ कि लोग बहुत समझदार हैं, सियाने हैं, और गरम गरम मतलब जैसे ठंडी बिल्कुल बर्फ़ डाल डाल के शराब पीते हैं, बियर पीते हैं, और उसके साथ गरम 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 चिल्ली चिकन खाते हैं, तो फिर कहते हैं सुबह की एसिड हो गया, तो वो तो होना ही है।
जी। हाँ। राइट राइट राइट। होना ही है करेक्ट बात है वो तो सही बात
अब मुझे कई पूछते हैं फिर गोयल साहब क्या करें, दारू को गर्म करके पिए क्या?
<laughs> <laughs> अच्छा मुझे ही बता दो क्या करना चाहिए सर।
तो, तो क्या करना चाहिए? उसमें क्या करना है, सिंपल चीज़ है कि चलो मैं कहता हूँ शराब है, लोग पीते हैं, एकदम तो कोई मना नहीं किया जा सकता, बंद भी नहीं होनी चाहिए। Normally thirty M L sixty M L जो मतलब एक नॉर्मल डोज है वो लेना लेते हैं।
जी वो तो फ़िल्मों में हमने देखा है कि पंजाब के हमारे सनी देओल साहब हैं ते हाँ तो वो <laughs> बाल्टी भर बाल्टियों में उनके लिए शराब आती है फ़िल्मों में।
हाँ हाँ हाँ, वो तो बाल्टी भर के, हाँ वो वो तो हाँ हाँ अच्छा फ़िल्मों में आती है, अदरवाइज बात करो वो कहता मैंने स्मेल भी नहीं करी, पीते नहीं है।
हाँ। उन्होंने पीते नहीं वो।
तो मतलब ये नहीं है, शराब जो लोग पीते हैं उनके बारे में कह रहे हैं कि वो अगर ऐसा कुछ करते हैं तो उसके साथ नॉर्मल लें। ज़रूरी नहीं होता कि चिकन खाना है, पनीर खा लो भाई, पनीर को अच्छे से काट के नमक मिर्च लगा के खा लो, उसके साथ थोड़ा बहुत सैलड, वो भी बिना खीरे के, रात को खीरा नहीं खाना चाहिए तो वो बिना खीरे के सैलड वगैरह ले लो। अगर पनीर की बात करें तो पनीर कौन सा वेजिटेबल है, वो भी तो नॉन वेज है ना,
मतलब out of milk milk product है।
है तो पशु के पेट से आया ना, है तो वहीं से आया।
पशु के पेट से एनिमल प्रोडक्ट है। बिल्कुल।
बस भगवान ने उसमें थोड़ी सी ये दीवार बना दी कि भाई इसको जो मतलब वैष्णो लोग हैं वो भी खा लें ताकि उनको एनर्जी मिल जाए।
खा सकें। यस यस हाँ जी।
तो ये सबके लिए है कि अगर आप चिकन खा रहे हैं, चिकन खा रहे हैं, कुछ मांस खा रहे हैं, क्या पता उस बेचारे को कौन सी बीमारी थी, उसको काट के पका दिया, तो वो सेल अपने अंदर भी डेवलप होते हैं।
हाँ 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 बिल्कुल सही बात। डेवलप हो जाते हैं।
ऐसी बात नहीं है। आज की डेट में बताओ आ, कितने लोग हैं जो डायबिटिक हैं और वो, वो उनको कोई खानदानी नहीं है, वैसे ही हो गया।
नहीं है। वैसे ही होगा सर बड़ी अर्ली एज में हो जाता है आजकल लोगों को।
घुटने कितने लोगों के ख़त्म हो रहे हैं वो, हाँ हाँ नहीं घुटनों पे नहीं लाना, घुटनों की बात करेंगे।
घुटने पे तो मैं आऊँगा मेरा भी अपना पर्सनल घुटना है।
<laughs> घुटनों पे तो आप बड़े बड़े हीरो को ले आते हो।
अरे सर आप मेरी दुकान बंद करा दोगे सर।
<laughs> नहीं, आपकी दुकान चलती उसी से। <laughs> तो मतलब कहने का कि ये ये जो चीज़ें हैं ना जी, अपनी खान पान अगर एक बार थोड़ा लोग ध्यान दे लें। मैं तो कई बार कहता हूँ कि भी एक पैसा नहीं लेंगे भाई साहब। W W W dot Vaidwan dot com जो हमारी साइट है उस पर जाइए, अपने मनपसंद का वहाँ पे डाइट चार्ट अपना वो लिखिए कि मैं इस बीमारी में हूँ, मुझे इस इस इसमें कौन सी डाइट लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए, वो आपके सामने आएगा। उसको डाउनलोड कर लीजिए, अपने घर में उसको खोल करके कि अपनी रसोई में चिपका लीजिए।
अच्छा।
उसको ध्यान रखिए क्या क्या करना है। और बहुत ही निचोड़ निकाल के सत्तर अस्सी वैद्य हैं जी हमारे, जिनकी पूरी सलाह के बाद वो बनता है। ऐसे नहीं बनता कि Subhash Goyal जैसा कोई भी उठा उसने बोल दिया सुबह सुबह ये खाओ वो खाओ, ऐसा नहीं बनता।
ओ अच्छा।
वो प्रॉपरली बने हुए हैं जी, साइंटिफिकली लोग उसको अप्रिशिएट भी करते हैं।
राइट राइट।
वो वो।
बहुत बढ़िया।
VK News राष्ट्र के नाम।